नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि रशिया के विदेश मंत्री ने एक बड़ा खुलासा किया है और उन्होंने कहा है कि आज जो ब्रिटेन इतना ज्यादा समृद्ध है वो भारत की संपत्ति को लूट के ही इतना ज्यादा समृद्ध हुआ है और जब ब्रिटिश रूल भारत में मौजूद था तब उन्होंने न जाने कितने लोगों को न जाने कितने लोगों का शोषण किया है। इसी के साथ ही एक और अच्छी खबर ये आ रही है कि दिसंबर 2022 में भारतीय रुपयों में कारोबार करने वाला रूस दुनिया का पहले देश बन गया है। इसी के साथ ही कहा जा रहा है कि रशिया और भारत मिलकर के और भी ज्यादा व्यापार करेंगे और इस चीज को और भी ज्यादा आगे बढ़ाएंगे। बता दें कि भारतीय बैंकों में स्पेशल वोस्ट्रो अकाउंट्स पहले से ही खोले जा रहे हैं और भारत सरकार ने मॉस्को के बैंक्स और मॉस्को के वित्तीय संस्थानों को भारतीय बैंकों में रुपए में कारोबार करने के लिए खाता खोलने की अनुमति दे चुकी है। लिहाजा भारत और रूस आखिरकार उस मैकेनिज्म पर पहुंच चुके हैं जहां से दोनों ही देश स्थानीय करेंसी में कारोबार कर सकते हैं। लेकिन रूस जो दुनिया की बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में प्रतिबंध झेल रहा है, उसे भारतीय रुपए में कारोबार करने में काफी मुनाफे का सौदा साबित हो रहा है। बता दें कि रूस के लिए भारतीय रुपए में व्यापार करना काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि दुनिया भर में डॉलर और यूरो में जो रूस की संपत्ति थी वो जब्त कर ली गई है और ऐसे देश जो कि यूक्रेन के साथ है और जिन्हें रूस अमित्र देश मानता है, उन देशों में रूस की प्रॉपर्टी और मुद्रा को जब्त किया जा सकता है। और हालिया दिनों में रूस में हुई ब्रीफिंग में इस बात की जानकारी भी दी गई है। बता दें कि यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के बाद America समेत यूरोपीय संघ और यूरोपीय देश रूस के खिलाफ भारी प्रतिबंध लगाए हैं, जिसकी वजह से रूस की अरबों डॉलर और अरबों यूरो की संपत्ति उन देशों में फ्रीज हो गई है। इतना ही नहीं, यूरोपीय आयोग ने रूसी संपत्ति को बेच करके उनका इस्तेमाल यूक्रेन के पुनर्निर्माण में करने की योजना पर भी काम करना शुरू कर दिया है। लिहाजा आने वाले दिनों में America और यूरोपीय देशों में जो रूसी संपत्ति है उनसे मॉस्को को हाथ धोना पड़ सकता है। बता दें कि भारत और रूस के बीच व्यापार कारोबार पिछले साल जनवरी से अगस्त के बीच 130% की जबरदस्त वृद्धि के साथ 17 अरब अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया है। एक साल पहले इसी अवधि के दौरान ये 3.2 अरब अमेरिकी डॉलर पर था। बता दें कि भारत के साथ रूसी व्यापार में आए उछाल की वजह से रूस में भारत को मिलने वाला डिस्काउंट पर तेल है, जिसका भारत ने जबरदस्त फायदा उठाया है। वहीं इराक और सऊदी अरब को पीछे छोड़ करके रूस भारत का सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश बन चुका है। वहीं पश्चिमी देशों की ओर से व्यापक प्रतिबंध लगने के बाद रूस ने भारत से कई सामानों की आपूर्ति के लिए मदद मांगी है। वहीं भारतीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस Jaisankar ने भी कहा है कि भारत रूसी ट्रेनों, कारों और विमानों के लिए आवश्यक स्पेयर पार्ट्स की डिलीवरी लेने के लिए तैयार है। वहीं जिस तरीके से विदेश के रूस मंत्रालय ने बड़ा खुलासा किया है और उन्होंने शनिवार को ब्रिटेन के औपनिवेशक अतीत पर जोर देते हुए कहा कि ब्रिटेन ने अपनी औपनिवेशिक नीतियों से भारत के लोगों को वास्तविक नुकसान पहुंचाया और लाखों लोगों की मौत भी हुई है। बता दें कि रूस के विदेश मंत्रालय की ओर से कहा गया है कि 1880 से 1920 के बीच में देश भर में शासन करने के कारण 100 मिलियन से अधिक भारतीय लोग लंदन की कठोर नीतियों से पीड़ित हो गए और ये अवधि भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन चरम पर था, जिसने दुख और पीड़ा को लाया। बता दें कि रूस का विदेश मंत्रालय आर्थिक मनोवैज्ञानिक जेसन हिकेल और डायलस रासविन द्वारा प्रकाशित मैगजीन से ये पता चलता है और तमाम आंकड़ों का खंडन भी इस पुस्तक में किया गया है। इसने अपने विरोधी यूके पर अपने शासन के दौरान भारत को लूटने और लूटने का आरोप लगाया है और तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल की भारत में औपनिवेशिक नीतियों की निंदा भी की है। बता दें कि रूसी विदेश मंत्रालय ने टेलीग्राम और क्रेमलिन की आधिकारिक वेबसाइट पर प्रकाशित एक बयान में कहा कि 1880 से 1920 तक भारत में लगभग एक सौ पैंसठ मिलियन लोगों की मौत दर्ज की गई है, जबकि ब्रिटेन ने देश से खरबों की डॉलर की संपत्ति चुराई है। इसने सोशल मीडिया पर पश्चिमी समीक्षक और इसी के साथ ही जो एक्सपर्ट्स द्वारा एशिया में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के कथित सकारात्मक प्रभाव की भी निंदा की है। बता दें कि भारत में ब्रिटिश शासन ने 1880 के दशक में मृत्यु दर जो है वो सैंतीस दशमलव दो प्रति लोगों के साथ बढ़ी है और इसी के साथ 1910 के दशक में चौवालीस दशमलव दो कर दिया है और भारतीय की जीवन जो है वो लगातार इससे कम होती हुई नजर आई है। इसी के साथ ही जो रूस के विदेश मंत्रालय के द्वारा जो अध्ययन किया गया है उससे ये भी पता चलता है कि कैसे उन्नीस सौ तिरालीस के तत्कालीन बंगाल में मानव जनित अकाल अंग्रेजों द्वारा इंजीनियर के कारण लाखों भारतीय मारे गए थे। ये मानवीय तबाही औपनिवेशिक प्रशासन और व्यक्तिगत रूप से ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन द्वारा लिए गए निर्णयों का प्रत्यक्ष परिमाण था। यानी कि जो मौतें हुई थी वो कहीं ना कहीं वहाँ के इंजीनियरों के द्वारा लिया गया फैसला था जिसकी वजह से भारत में ये मौतें हुई थी, शोषण हुआ था भारतीयों का। बता दें कि जिन्होंने अपने देश की जरूरतों को पूरा करने के लिए अनाज को भारत से बाहर भेजने का आदेश दिया था। रूसी विदेश मंत्रालय ने ये तमाम चीजें कही हैं। बता दें कि मॉस्को भारत का ऋण सहयोगी भारतीयों के खिलाफ ब्रिटेन के नक्सलवाद पर बरसे हैं। इसने विंस्टन चर्चिल के भारतीयों के विचारों की आलोचना भी की है और रूसी एमएफ ने कहा कि बंगाल में भयानक घटनाक्रम के बारे में विंस्टन चर्चिल के बयान खुले तौर पर नक्सलवादी लगते हैं। और इसी के साथ ही पूर्व ब्रिटिश के जो प्रधानमंत्री के शब्द अगर अंडरलाइन किया जाए तो उन्होंने कहा था कि मुझे भारतीयों से नफरत है, वे पार्श्विक धर्म वाले पार्श्विक लोग हैं। चार्ल्स ने अपने औपनिवेशिक प्रशासन द्वारा किए गए निर्णयों के परिणाम स्वरूप भारत में मानवीय तबाही का कारण बना। रूस ने यह भी नोट किया है। बता दें कि रूस के विदेश मंत्रालय ने औपनिवेशक यूके के कार्यों को अपराधी करार देते हुए ये कहा कि व्यक्तिगत रूप से चार्ल्स था जिसने यूके की जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत से अनाज भेजने का आदेश दिया था, जिसने लगभग तीन मिलियन भारतीयों के जीवन का दावा किया था और उन्हें मौत नसीब हुई थी। रूस ने भारतीय अर्थशास्त्री उत्साह पटनायक के विश्लेषण का भी समर्थन करते हुए ब्रिटेन पर औपनिवेशिक शासन के दौरान भारतीय धन को लूटने का भी आरोप लगाया। रूसी एमएफ ने बताया कि ब्रिटिश साम्राज्य ने भारत से लगभग 9.2 ट्रिलियन की संपत्ति जो है वो लूटी है। अकादमिक पत्रिकाओं में सूचीबद्ध साक्ष्य है। स्पष्ट रूप से ये खुलासा किया गया है कि कैसे ब्रिटेन भारत की कीमत पर आज अमीर देश बनकर के बैठा हुआ है और कैसे उन्होंने भारतीयों का शोषण किया है और उनकी मृत्यु का कारण भी कहीं ना कहीं ब्रिटेन ही है, जिसका वे गहरा तिरस्कार करते थे। बता दें कि रूस ने ये चीजें बहुत ही ज्यादा जोर दे करके कही है और इन चीजों का खुलासा किया है कि आज जो ब्रिटेन इतना ज्यादा अपनी अमीरी पर इतराता है वो सिर्फ और सिर्फ भारत से लूटी हुई संपत्तियों पर समृद्ध हुआ है और आज अपने आप को अमीर देशों के लिस्ट में शुमार करता है। फिलहाल आपकी इस खबर को लेकर के क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।